नमस्कार दोस्तों, Laxmikanth के पार्ट 110 में आपका स्वागत है। Voting on demand for grants को मैं लास्ट टाइम ही शुरू कर चुका हूं। Voting on demand for grants के बेसिक प्रोसीजर को मैं आपको बता चुका हूं। Cut Motions तक मैं पहुंच गया था और यहां पे मैं आपको Cut Motions के बारे में बताऊंगा। Policy cut motion, economy cut motion, token cut motion और फाइनली Appropriation Bill की पासिंग क्यों करी जाती है, क्या जरूरत है जब voting on demand for grants हो चुका है तो Appropriation Bill पास करना क्यों जरूरी है, इन सब चीजों के बारे में यहाँ पे हम लोग बातचीत करेंगे। आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स, वीडियो पे लाइक का बटन, अगर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसको सब्सक्राइब भी कर लीजिए। इंस्टाग्राम पे फॉलो करके आप अपने जेन्युइन क्वेरीज को क्लैरिफाई कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे करंट की जो भी मैं वीडियोस बनाता हूं उनकी पीपीटीज अपलोड करता हूं, एडिटोरियल और डेली करंट अफेयर्स की। और दोस्तों मेरे द्वारा बनाई गई वीडियोस अगर आपको पसंद आ रही हैं और आपको सच में मदद मिल रही है तो आप चैनल पे ज्वाइन बटन दबा के मेरी मदद भी कर सकते हैं। कुछ सेलेक्टेड वीडियोस आपको मिल जाएंगी देखने के लिए। चलिए, तीन तरीके की Cut Motions की बात हो रही है, policy cut motion, economy cut motion, token cut motion. देखिए, Cut Motions थोड़े से ट्रिकी होते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने आपको बताया कि ये जो डिमांड ऑन grants पे वोटिंग है, जिसको आप बोलते हो voting on demand for grants, ये केवल लोकसभा में होती है। क्योंकि राज्यसभा में कोई वोटिंग नहीं होती, राज्यसभा में केवल डिस्कशन होता है। राज्यसभा ज्यादा से ज्यादा प्रपोज कर सकता है कि भाई ये ये चीजें आप जोड़ लो बजट में या ये चीजें हटा दो, लेकिन उसका कोई फर्क नहीं पड़ता। लोकसभा पे डिपेंड करेगा कि वो क्या करना चाहती है। लेकिन लोकसभा में जब डिस्कशन चल रहा होगा और डिस्कशन के बाद आप voting on demand for grants वाले स्टेज पे पहुंचोगे तो यहाँ पे policy motion, policy cut, economy cut और टोकन कट, ये चीजें आ जाती है। पहले पॉलिसी कट में क्या होता है ये देखते हैं। लोकसभा पॉलिसी Cut Motion को पास करके ये बोल सकती है कि भाई ये जो बजट के थ्रू आप पॉलिसी को प्रमोट कर रहे हो ना, हम इस पॉलिसी के साथ एग्री नहीं करते। तो देखिए, जो डिमांड है उस डिमांड में पैसे का खर्चा है, वो पैसे का खर्चा एक स्पेसिफिक स्कीम के लिए होगा, प्रोविजन के लिए होगा, पॉलिसी के होगा। अगर उस स्कीम से, उस पॉलिसी से और उस प्रोविजन से आप वाक्य नहीं रखते हो तो लोकसभा के पास ये ताकत है कि पॉलिसी Cut Motion के थ्रू लोकसभा ये डिमांड कर सकती है कि भाई ये जो पूरा खर्चा है इसको आप एक रुपए तक घटा दो, यानी demand to be reduced to rupees one. तो अगर खर्चा किसी पॉलिसी के अंदर मान लीजिए पच्चीस हजार करोड़ रुपए का है तो उस पच्चीस हजार करोड़ के खर्चे को आप एक रुपए ले आओ। कहने का मतलब ये कि अगर आप पच्चीस हजार के खर्चे को, पच्चीस हजार करोड़ के खर्चे को एक रुपए पे लेके आ रहे हो तो कुल मिला के मतलब क्या हुआ? मतलब ये हुआ कि आप उस पॉलिसी को डिसअप्रूव कर रहे हो। और उस केस में लोकसभा एक अल्टरनेटिव पॉलिसी को भी सजेस्ट कर सकती है। तो पॉलिसी Cut Motion काफी डेंजरस होता है, क्योंकि एक पॉलिसी को इंप्लीमेंट करने के लिए जितना पैसा लग रहा है उस खर्च होने वाले पैसे को आप कम करके एक रुपया करने की बात कर रहे हो, तो इसको बोला जाता है पॉलिसी Cut Motion. आगे बात करते हैं Economy Cut Motion की।
क्या होता है economy cut motion? Economy cut motion में जो प्रपोज्ड एक्सपेंडिचर है, जितना पैसा खर्च करने की बात करी जा रही है, उस पैसे को आप थोड़ा कम कर दो। तो amount of the demand be reduced by specified amount. तो जितना टोटल खर्चा करने की बात कर रहे हो उस टोटल खर्चे को आप कम करो। अब वो टोटल खर्चे को आप लमसम कम कर सकते हो, आधा कम कर सकते हो, 25% कम कर सकते हो, वो लोकसभा पे वोटिंग पे डिसाइड होगा, डिस्कशन डेलिब्रेशंस पे डिसाइड होगा। तो किसी एक पॉलिसी पे मान लीजिए पच्चीस हजार रुपए खत्म करने की बात की गई, पच्चीस हजार करोड़ रुपए खत्म करने की बात की गई और सबको लगा कि नहीं भाई पच्चीस हजार करोड़ तो बहुत ज्यादा है, इनको कम करिए, तो आप उस पैसे को कम करने के लिए Economy Cut Motion पास कर सकते हो। तो अगर किसी एक पर्टिकुलर पॉलिसी में आपको लग रहा है पैसा ज्यादा खर्च हो रहा है, खर्च होना चाहिए बट कम खर्च होना चाहिए, तो कम खर्च करने के लिए Economy Cut Motion. अगर आप उस पॉलिसी के साथ वाक्य ही नहीं रखते और उस पॉलिसी के बेसिक प्रोमाइसेस ही आपको पसंद नहीं है, तो आप क्या करोगे? पॉलिसी Cut Motion, कि ओवरऑल जो एक्सपेंडिचर था उसको आपने ना के बराबर कर दिया, एक रुपया कर दिया, मतलब आप जो पॉलिसी बना रहा है एग्जीक्यूटिव उसी को आप डिसअप्रूवल दे रहे हो। और फाइनली आता है token cut motion. Token cut motion को थोड़ा डिटेल में समझते हैं, इसमें सबसे ज्यादा जो टेक्स्ट है वो है Laxmikanth में। Token Cut Motion क्या है? देखिए, Economy Cut Motion में आप सिग्निफिकेंटली पैसे को कम कर रहे हो, पॉलिसी Cut Motion में आप पॉलिसी को ही इग्नोर कर दे रहे हो। Token Cut Motion में यह है कि देखिए, किसी एक पर्टिकुलर हेड में या फिर एक हेड के अंदर कोई स्पेसिफिक इशू है उसको लेके अगर आप अमाउंट ऑफ डिमांड को सौ रुपए से घटाना चाहो तो देखिए दोस्तों, टोकन कट मतलब कि आप जो पैसा काट रहे हो उसको केवल सौ रुपए से काट रहे हो, लेकिन जब आप सौ रुपए से पैसा काट रहे हो तो आप किसी एक पर्टिकुलर चीज की तरफ अपना डिसअप्रूवल दिखा रहे हो। जब आप पॉलिसी कट कर रहे थे तो आप पॉलिसी पूरी पॉलिसी को रिजेक्ट कर रहे थे, लेकिन टोकन कट में किसी एक पॉलिसी के अंदर एक छोटे से हेड में आप सौ रुपए को रिड्यूस करने की बात कर रहे हो। तो अगर एक Cut Motion को, और खासकर दोस्तों एक Token Cut Motion की अगर बात की जाए, इसको इंट्रोड्यूस करना है तो काफी बवाल समझ जाएगा। सोचिए, आप सोचिए, आप इमेजिन करिए, अभी की जो लोकसभा है उस लोकसभा में बीजेपी बिल्कुल ताकतवर है, बहुत तगड़ी मेजोरिटी है उनकी, तो क्या कोई पॉलिसी इकोनॉमी या टोकन कट हो सकता है? बिल्कुल नहीं हो सकता है। ये उस केसेस में आते हैं जब बहुत ज्यादा कोalition की सरकार बनी हो और कोalition की सरकार के अगेंस्ट अपोजिशन बहुत ज्यादा हो कि कोई भी रीजनल पॉलिटिकल पार्टी बोले कि आप हमारे हिसाब से काम करो, नहीं तो हम ये पॉलिसी या इकोनॉमी या Token Cut Motion को पास करा के आपकी सरकार गिरा देंगे। तो जब भी कोई Cut Motion को मान लीजिए आपको एडमिसिबल करना है और Cut Motion को पास कराना है, तो आप देखिए Cut Motion किसी एक पर्टिकुलर डिमांड से रिलेटेड होना चाहिए। It should be dealing with one specific demand, और इस डिमांड को आपको क्लियरली एक्सप्रेस करना है, क्लियरली बताना है कि ये जो Cut Motion आप पास कर रहे हो ये एक्चुअली में आप पास क्यों कर रहे हो, आपका एक्चुअल ग्रीवेंस क्या है। और जब भी आप Cut Motion को पास करोगे तो आप उस पर फेवर में आप किसी प्रकार का आर्ग्यूमेंट नहीं दोगे, किसी भी प्रकार का डिफेमेटरी स्टेटमेंट नहीं पास करोगे कि इस मिनिस्टर ने ये गलत काम किया, इस मिनिस्टर ने ये करप्शन किया, ये सब चीजें आप नहीं बोलोगे। आप क्लियर कट बोलोगे कि भाई मेरी ये परेशानी है और इस परेशानी की वजह से मैं यहां पे Cut Motion पास कर रहा हूं।
ये जो Cut Motion है ये किसी स्पेसिफिक मैटर से एसोसिएटेड होना चाहिए, यानी हैफेजर्ड वे में कि आप ये बोल दो कि नहीं भाई सरकार का ये जो काम करने का तरीका है ये मुझे पसंद नहीं, इसलिए मैं Cut Motion पास कर रहा हूं, ये सही नहीं है। बजट के अंदर जो भी प्रोविजंस आपके सामने आ रहे हैं उसमें किसी एक पर्टिकुलर प्रोविजन को पकड़ के अगर आप बोलते हो कि नहीं भाई मैं इस प्रोविजन को अपना एसेंट नहीं दे रहा हूं, Cut Motion पास कर रहा हूं, तो आप कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों जो ऑलरेडी लॉ बने हुए हैं उन लॉ में किसी भी प्रकार का अमेंडमेंट, तो एग्जिस्टिंग लॉज को अमेंड करने की बात या रिपील करने की बात आप इस Token Cut Motion में या किसी भी पॉलिसी या Economy Cut Motion में नहीं कर सकते। फिर भाई एक ऐसा मैटर जो कि यूनियन गवर्नमेंट के आप कह सकते हो प्रेरोगेटिव से बाहर है, आपको पता है ना यूनियन लिस्ट है, आपका स्टेट लिस्ट है, कॉन्करेंट लिस्ट है। अभी स्टेट लिस्ट के अंदर नियम कानून बनाने की ताकत तो स्टेट गवर्नमेंट के पास है, तो अगर आप किसी भी प्रकार का Cut Motion लेके आ रहे हो बजट में तो वो Cut Motion उस रिस्पेक्ट में होना चाहिए, केवल उन पॉलिसी प्रोविजंस में होना चाहिए जो यूनियन गवर्नमेंट के प्रोरोगेटिव के अंदर आते हैं, जो यूनियन गवर्नमेंट के प्रोरोगेटिव के अंदर नहीं आते उनसे नहीं होना चाहिए। फिर expenditure charge on the consolidated fund of India के अगेंस्ट आप Cut Motion पास नहीं कर सकते। ये तो मैंने आपको पहले बता दिया कि expenditure charge on the consolidated fund of India, इसको ऊपर किसी भी प्रकार की वोटिंग नहीं होगी, ये तो देखिए पास होगा ही होगा। उसके बाद कोई ऐसा मैटर जो किसी कोर्ट के कंसीडरेशन के अंदर है, कोर्ट के एडजुडिकेशन के अंदर है, उससे रिलेटेड अगर कोई मैटर है तो उस केस पे भी आप Cut Motion पास नहीं कर सकते। ऑलरेडी अगर कोई मैटर चल रहा है कोर्ट के एडजुडिकेशन के अंदर तो उसको पॉइंट आउट करके आप Cut Motion पास नहीं कर सकते। It should not raise a question of privilege. Privilege मतलब कि जो पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस हैं उनको डिनाई कर दिया गया, या फिर ओवरऑल जो हाउस के प्रिविलेजेस है उसके रिस्पेक्ट में आप Cut Motion पास नहीं कर सकते। एक ऐसा मैटर जिसको ऑलरेडी डिस्कस किया जा सक चुका है लोकसभा में, उस चीज को उठा के फिर से उस पॉइंट से रिलेटेड आप Cut Motion पास कराने की कोशिश करो, वो नहीं कर सकते। जो मैटर ऑलरेडी डिस्कस हो चुका है, जिसके ऊपर बातचीत हो चुकी है, जिसके ऊपर स्टेटमेंट्स इशू किए जा चुके हैं मिनिस्टर्स के द्वारा, अपोजिशन के द्वारा, वहां पे आप Cut Motion पास नहीं करा सकते। कोई बेकार का मैटर, बिल्कुल ही ट्रिवियल मैटर, किसी मतलब का मैटर नहीं है, उसके ऊपर आप इतना मेजर Cut Motion ले आओ, वो हो नहीं सकता। अब यहां पे बात देखिए, Cut Motion बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। Cut Motion इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि Cut Motion अगर पास हो जाता है तो लोकसभा से ही कट, लोकसभा में ही वोटिंग होती है, और लोकसभा के वोटिंग के समय पर अगर कोई Cut Motion पास हो जाता है, मतलब जो रूलिंग सरकार लेके आई है बजट, उस बजट में लोकसभा के लोगों का कॉन्फिडेंस नहीं है, तो, तो वही बात हो जाएगी ना भाई, ये तो सरकार के पास ही कॉन्फिडेंस नहीं है लोकसभा पे मेजोरिटी का। फिर भाई क्या बोला जा रहा है, ग्यारहवां पॉइंट आपका, it should not reflect on the character और conduct of any person whose conduct can only be challenged on a substantive motion. एक पर्सन जिसके कंडक्ट को केवल आप सब्सटेंसिव मोशन पे चैलेंज कर सकते हो, उसके कंडक्ट को उठा के आप Cut Motion पास नहीं करा सकते। सब्सटेंसिव मोशन पे for example president of India, अगर प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया का इंपीचमेंट करना है तो उसके लिए आपको सब्सटेंसिव मोशन इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा इंपीचमेंट के लिए।
ओके, तो भैया प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के कैरेक्टर या कंडक्ट के ऊपर अगर बातचीत करनी है तो you have to introduce substantive motion. तो सब्सटेंसिव Motion जिस चीज के लिए लाया जाएगा उस चीज से रिलेटेड आप Cut Motion लेके नहीं आ सकते। तो भैया किसी पर्सन के कैरेक्टर और कंडक्ट को आपको डिस्कस करना है तो अलग से सब्सटेंसिव Motion लेके आओ और वहां पे बातचीत करो, Cut Motion के थ्रू ये नहीं कर सकते हो आप। उसके बाद किसी एक सेशन के ऊपर, किसी एक सेशन में, किसी एक सेटिंग में अगर बातचीत हो चुकी हो उस इशू पे, और जिस इशू में बजट पास हो रहा है उसी बजट के दौरान, बजट के प्रोविजंस को डिस्कस करने के दौरान बहुत सारे प्रोविजन से बातचीत होती है, तो किसी एक पर्टिकुलर प्रोविजन पे या उसके सब क्लॉजेस पे बातचीत अगर हो चुकी है तो फिर उन सब क्लॉजेस के रिस्पेक्ट में आप Cut Motion पास नहीं करा सकते। और कोई एक ऐसा इशू जो किसी स्टैट्यूटरी ट्राइब्यूनल या स्टैट्यूटरी अथॉरिटी के सामने पेंडिंग है, जो जुडिशियल या क्वासी जुडिशियल फंक्शंस परफॉर्म करती है, उस इशू को आप Cut Motion में नहीं उठा सकते। For example environmental issues, environment से रिलेटेड मान लीजिए बजट में कुछ क्लॉजेस हैं, इतना पैसा खत्म करना है, इतना पैसा खत्म करना है। अब आपको पता है कि एनवायरमेंटल इश्यूज दोस्तों, नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल का नाम सुना होगा आपने। आज ही की डेट में मैंने जो एडिटोरियल बनाया है वहां पे नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल के बारे में बात की है मैंने। 19 अक्टूबर है आज, 19 अक्टूबर 2020। तो नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल के पास मान लीजिए एनवायरमेंट से रिलेटेड कोई लिटिगेशन है जो चालू है, तो उस पर्टिकुलर लिटिगेशन के इशू को उठा के आप Cut Motion नहीं पास करा सकते। तो एक्चुअली में जो Cut Motion है वो बहुत सिग्निफिकेंट है, और Cut Motion होता ही है दोस्तों कि स्पेसिफिक डिमांड फॉर ग्रांट के ऊपर अगर आपको कंसंट्रेटेड डिस्कशन करना है कि हाँ भाई कोई एक स्पेसिफिक प्रोविजन है या क्लॉज है या कोई इशू है जिसके ऊपर बातचीत होनी जरूरी है, तो ही आप Cut Motion मूव कर सकते हो। Cut Motion रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट के प्रिंसिपल को अपहोल्ड करता है। गवर्नमेंट जो भी पैसा खत्म कर रही है उसके ऊपर ओवरसाइट होना चाहिए पार्लियामेंट का, और ये चीज इंश्योर करता है कौन? Cut Motion. लेकिन दोस्तों देखिए, इन प्रैक्टिस Cut Motion की बहुत ज्यादा यूटिलिटी होती नहीं है। ज्यादातर केसेस में मैंने आपको पहले ही बताया बजट पास हो जाता है, क्योंकि बजट को केवल पास कराना है लोकसभा से, राज्यसभा में केवल डिस्कशन होता है, लोकसभा वाले वोटिंग करते हैं, और जिसकी रूलिंग पार्टी है लोकसभा में वो तो बजट को पास करा ही लेगा और Cut Motion नहीं आ पाएगा। क्योंकि बात यह है, Cut Motion अगर लोकसभा में पास हो जाता है तो मतलब लोकसभा के ही अंदर रूलिंग पार्टी की मेजॉरिटी नहीं है, उस केस में फिर गवर्नमेंट को रिजाइन करना पड़ जाएगा। और ये जो voting on demand for grants वाला जो स्टेज है ना आपकी किसी भी बिल को पास कराने के लिए, उसके आखिरी दिन पे सारा डिस्कशन खत्म होने के बाद पूरे बजट को ओवरऑल वोटिंग पे डाला जाएगा, डिमांड फॉर grants को वोटिंग पे डाला जाएगा और उसके ऊपर वोटिंग होगी ये पास है कि नहीं है। तो मान लीजिए कुछ पेंडिंग इश्यूज बचे भी हैं तो उन पेंडिंग इश्यूज पे डिस्कशन नहीं हुआ है, उसके बावजूद वोटिंग पे डाल दिया जाएगा वो लोकसभा में, और लोकसभा में उसको पास करा लिया जाएगा। इसको बोला जाता है गिलोटीन। यहां लिख देता हूं मैं, G U I L L O T I N E. Guillotine का मतलब यह होता है कि कुछ इश्यूज हैं, ठीक है, बहुत सारे इश्यूज हैं, इन इश्यूज के ऊपर बातचीत नहीं हुई है, बाकी इश्यूज के ऊपर बातचीत हो गई है। तो जिन इश्यूज के ऊपर बातचीत नहीं हुई है उन इशू को भी आपने वोटिंग पे डाल दिया और अप्रूव करा लिया, तो इसको क्या बोला जाएगा? इसको बोला जाएगा गिलेटिन। ओके, तो पेंडिंग मैटर था, बट पेंडिंग मैटर के बावजूद भी समय नहीं है उसके ऊपर बातचीत करने का, तो उठा के उसको वोटिंग पे डाल दिया, गिलेटिन हो गया। ओवरऑल आपने पूरे बजट को यहाँ पे पास करा लिया। अब बात करते हैं Appropriation Bill. चूंकि अब डिस्कशन हो चुका है बजट का, सबसे पहले तो प्रेजेंटेशन हुआ, फिर बजट का डिस्कशन हुआ, डिस्कशन के बाद डिपार्टमेंटल स्टैंडिंग कमिटीज के पास गया, उसके बाद वोटिंग हुई। अभी वोटिंग पास हो गई, मतलब लोकसभा ने अप्रूवल दे दिया है कि हाँ हाँ भाई ठीक है, आपका ये जो ग्रांट है, इतनी हेल्थ मिनिस्ट्री का इतना खर्चा, होम मिनिस्ट्री का इतना खर्चा, डिफेंस का ये, रोड ट्रांसपोर्ट हाईवेज का ये, आपका कॉमर्स का ये, ठीक है, खर्चा सबने अप्रूव कर दिया लोकसभा ने। लेकिन उस खर्चे को करने के लिए कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से पैसा निकालना पड़ेगा। अब कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया ये बोलता है no money shall be withdrawn from the consolidated fund of India except under appropriation made by law. Appropriation मतलब भैया किसी चीज को अप्रोप्रिएट करना, किसी चीज को इस्तेमाल करना। तो भैया आपको अप्रोप्रिएशन के थ्रू पहले परमिशन लेनी पड़ेगी कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से पैसा निकाल के खर्च करने की। ओके, तो भाई एक Appropriation Bill को इंट्रोड्यूस किया जाएगा ताकि कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से पैसा निकाल के खत्म किया जा सके। ओके, तो अब देखिए grants voted by the Lok Sabha और expenditure charge on the consolidated fund of India. Expenditure charge on the consolidated fund of India में क्या होता है ये मैं आपको बता चुका हूं, इसके ऊपर कोई वोटिंग होती नहीं है। और दूसरा grants voted by the Lok Sabha, इससे पहले जो मैंने अभी आपके साथ डिस्कस किया voting on demand for grants, ये सब पास हो गए। अब इन दो हेड्स के अंदर पैसा निकालना है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से, उसको खर्च करना है। इस पैसे को निकालने के लिए आपको लाना पड़ेगा Appropriation Bill. कुछ नहीं होता Appropriation Bill. Appropriation Bill का ये काम है कि बस एक फॉर्मल परमिशन ले रहे हो आप पार्लियामेंट से कि अब हम कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से पैसा निकालेंगे और उसको खर्च कर देंगे। और जब Appropriation Bill पास होता है ना पार्लियामेंट में, उस समय पे किसी भी तरीके के अमेंडमेंट को यहां पे प्रपोज नहीं किया जा सकता है, क्योंकि ग्रांट पे वोटिंग ऑलरेडी हो चुकी है और लोकसभा ऑलरेडी अपना अप्रूवल दे चुकी है, राज्यसभा भी अपना डिस्कशन ऑलरेडी कर चुका है। ठीक है, expenditure charge on the consolidated fund of India पे भी पहले डिस्कशन हो चुका है। तो अब ना expenditure charge on the consolidated fund of India को बदल सकते हो और expenditure charge on the consolidated fund of India को तो आप पहले वाले स्टेज में भी नहीं बदल सकते थे। लेकिन जो voting on demand for grants था उनको पहले वाले स्टेज में आप थोड़ा बहुत बदल सकते थे, डिपार्टमेंटल रिलेटेड स्टैंडिंग कमिटी वाले स्टेज पे थोड़ा बदल सकते थे, लेकिन अब नहीं बदल सकते। अब तो बस इस बात की वोटिंग होगी कि हम पैसा निकाल लें। और Appropriation Bill पे जैसे ही आपको अप्रूवल मिल जाएगा लोकसभा का, राज्यसभा का, राज्यसभा के पास तो वैसे भी कोई चॉइस नहीं है, डिस्कशन कर सकते थे वो पहले, उन्होंने डिस्कशन कर लिया, अब तो उनको अप्रूवल देना ही है, नहीं देंगे अप्रूवल वो वैसे ही पास हो जाएगा। तो Appropriation Bill लोकसभा से पास होना ही है, प्रेसिडेंट के पास पहुंचेगा, प्रेसिडेंट उसको एसेंट देगा और फिर वो बन जाएगा अप्रोप्रिएशन एक्ट। और ये जो एक्ट है ये ऑथराइज कर देता है कि हाँ भाई कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से आप पेमेंट निकाल लो। Government consolidated fund of India से तब तक पेमेंट नहीं निकाल सकती जब तक Appropriation Bill एक्ट नहीं बनता है। इसीलिए यह जरूरी है कि Appropriation Bill पास कराया जाए, एक्ट बनाया जाए। इसके एक्ट बनने के बाद ही government of India consolidated fund of India से पैसा निकाल सकती है। और ये जो इतना लंबा प्रोसीजर मैंने आपको बताया, stages of enactment of a bill, जिसमें सबसे पहले तो क्या हुआ कि आपने बिल बजट को प्रेजेंट किया, एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट को प्रेजेंट किया, फिर उसके ऊपर जनरल डिस्कशन किया, फिर स्क्रूटनी हुई डिपार्टमेंटल रिलेटेड स्टैंडिंग कमेटी के द्वारा, फिर voting on demand for grants हुई, उसमें जो भी कट Cut Motion हुए, वैसे Cut Motion पास होते नहीं है, और फिर फाइनली हुआ आपका Appropriation Bill का पासेज। Appropriation Bill के पासेज के बाद ही पैसा निकलेगा। अब इस पूरे काम में काफी समय लग जाता है। तो पहले at the end of February जब बजट लाया जाता था तो आराम से ये काम अप्रैल तक खिंच जाता था। अब जब ये काम अप्रैल तक खिंच जाएगा, एक अप्रैल से शुरू हो जाता अगला फाइनेंशियल ईयर, और अगले फाइनेंशियल ईयर में भी खर्चा करना, भाई प्रेसिडेंट को सैलरी देनी, जो भी स्कीम्स का अलॉटमेंट है, पूरे देश भर में स्कीम्स का इंप्लीमेंटेशन हो रहा है तो स्टेट को पैसा देना पड़ेगा, खर्चा लगातार होता रहता है। अभी खर्चा जब लगातार हो रहा है तो उस केस में अगर बजट मान लीजिए 31 मार्च तक अप्रूव नहीं हो पाया, Appropriation Bill 31 मार्च तक अप्रूव नहीं हो पाया और अप्रैल में पहुंच गया, तो पहले ऐसा बहुत होता था, हर ही साल होता था, क्योंकि फरवरी के लास्ट में बिल इंट्रोड्यूस होता था, बजट इंट्रोड्यूस होता था और वो अप्रैल के एंड तक जाके अप्रूव होता था। तो अप्रैल के एंड तक जाके अप्रूव होगा तो अप्रैल का खर्चा कैसे चलेगा? कभी-कभी तो मई में पहुंच जाता तो मई का खर्चा कैसे चलेगा? तो उस समय पे एक प्रोविजन था vote on account. Vote on account provision अभी भी है, तो अभी भी अगर बजट डिले होता है तो वोट ऑन अकाउंट प्ले में आ जाएगा। वोट ऑन अकाउंट में क्या होता है कि भाई देखिए, बजट पे अप्रूवल मिलने से पहले हमें पैसे की जरूरत है, खर्चा तो करना ही है ना। अप्रैल में नया फाइनेंशियल ईयर शुरू हो गया तो अप्रैल मई सब खर्चा तो करना ही है। अभी बजट नहीं होता है अप्रूव, डिले हो रहा है तो पैसा तो चाहिए, तो ये पैसा आप वोट ऑन अकाउंट के थ्रू निकाल लो। ओके, तो ये जो वोट ऑन अकाउंट होता था, इट इज पास्ड और granted after general discussion on the budget is over. और जनरल डिस्कशन तो हो ही जाता है, आपने बजट को इंट्रोड्यूस किया, उसके तीन चार बाद जनरल डिस्कशन हो गया तीन चार दिन का, उसके बाद उसको भेज दिया गया डिपार्टमेंटल रिलेटेड स्टैंडिंग कमेटी के पास। लेकिन जैसे ही जनरल डिस्कशन हुआ उसके बाद आप वोट ऑन अकाउंट ले लो। नॉर्मल कर केसेस में वोट ऑन अकाउंट दो महीने के लिए जाता था, अप्रैल मई का, तो इससे अप्रैल मई का पैसा आ जाता था सरकार के पास, फिर अप्रैल के एंड तक या मई के फर्स्ट वीक तक बजट पूरा इनैक्ट हो जाता था और फिर आराम से पूरा एप्रोप्रिएशन के थ्रू पैसा आ जाता था, सरकार खत्म करती थी। अब सरकार ने एक अच्छी चीज करी, सरकार ने बोला है कि भैया फरवरी के आखिरी दिन पे नहीं, फरवरी के पहले दिन पे हम बजट को इंट्रोड्यूस करेंगे, बजट को पास करा लेंगे, कब तक? 31 मार्च तक, और एक ही बार Appropriation Bill लेके आएंगे और पूरे साल का खर्चा हम लोग अप्रोप्रिएशन एक्ट के थ्रू निकाल लेंगे, हमें नहीं जरूरत है इस वोट ऑन अकाउंट की।
और ये काफी अच्छी चीज है, इससे चीजें स्ट्रीमलाइन हो जाती हैं। क्यों बेकार में वोट ऑफ अकाउंट से दो महीने का पैसा निकालो, फालतू की चीजें हैं, ठीक है। एक ही बार इकतीस मार्च तक आप बजट को अप्रूव करवा लो और उसके बाद अपना खर्चा चलाओ। तो ये था पूरा सीन दोस्तों, ठीक है। यहाँ तो Appropriation Bill खत्म होता है। अगली वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करेंगे passing of finance bill. Finance bill क्या होता है, कैसे पास होता है, कुछ और तरीके के grants होते हैं जैसे supplementary grant, additional grant, excess grant, vote of credit, exceptional grant, token grant. फिर फंड्स की बात करेंगे, consolidated fund of India under article 266, public account of India under article 266, contingency fund of India under article 267। इन सब चीजों के बारे में भी हम लोग अगली वीडियो में देखेंगे। उसके बाद हम लोग शुरू कर देंगे multi functional role of parliament. Thank you for watching friends, I hope आपको सीखने को मिला होगा। Good bye.